यूरोप में गिरावट तेज़ है, कल की अमेरिका की कमजोरी को आज यहाँ पर एक्शन में आते हुए देख रहे हैं और एशिया भी कमज़ोर ही बंद होता हुआ दिखा है।
कल नहीं गिरा था। चलिए, तो ये है आपके लिए पूरा एक्शन इस समय। इंटरेस्टिंग चीज है अनिल जी, because global factors जैसे हैं, बाजार ऊपर जाने के मूड में नहीं, ये तो हमें दिख रहा है, बट मोर इंपॉर्टेंटली बाजार गिरने के भी मूड में नहीं दिख रहा है। अगर 14 दिन की तेजी के बाद ऐसे ग्लोबल संकेत आए हैं तो बाजार के लिए तो आज रीजन था कि थोड़ा अच्छी खासी गिरावट आ सकती है, बट डेज हाई के आसपास आप ट्रेड कर रहे हैं, 100 पॉइंट ही नीचे है निफ्टी, 1% की भी गिरावट नहीं है। तो ये थोड़ा समझाएं, ऊपर नहीं जाना है ठीक है, बट गिरने के भी मूड में नहीं है बाजार।
तो दीप, सबसे बड़ी बात और सबसे अच्छी बात ये है बाज़ार की कि देखिए बाज़ार में हम ग्लोबल मार्केट्स को बहुत अच्छे तरीके से आउट परफॉर्म कर रहे हैं और कहने के लिए हम कह सकते हैं कि हम हम चौदह दिन से बढ़ रहे हैं, लेकिन चौदह दिन में बढ़े कितने?
यस सर,
चौदह सौ पॉइंट, परसेंटेज कितना? साढ़े पाँच परसेंट।
हार्डली
यही पिछले साल, पिछले बार 2007 में ग्यारह ग्यारह सेशन में हम सोलह परसेंट भाग गए थे।
ग्यारह दिन सोलह परसेंट, यस
तो बढ़ना तो उसको कहते हैं, ये कोई बढ़ना है?
ये भी है, सही बात है।
हाँ, नहीं है डायलॉग मिस्टर नटवरलाल में, क्या बात कर नहीं यार, नहीं नहीं नहीं, वो मुझे तो नथुलाल जैसी वो नटवरलाल नहीं है, एक तो वो नथुलाल है और नहीं और नमकलाल भी शराबी है।
क्या मूछे हो तो वो नहीं तो कौन सा वो नमक हराम में था, नमक हलाल में था, हाँ अच्छा शराब ही है, हाँ सॉरी <laughs> कंफ्यूजिंग है,
<laughs> नहीं नहीं सॉरी, कुछ नहीं, जनरेशन गैप। <laughs> हाँ, तो मैं बोला कि ये जीना भी कोई जीना है लल्लू, ये डायलॉग मिस्टर हाँ हाँ हाँ, तो ऐसा है कि ये चौदह सौ पॉइंट चौदह दिन में बढ़ना भी कोई बढ़ना है, बढ़ना तो वो था जो <laughs> ग्यारह दिन में आप सोलह परसेंट बढ़ गए परसेंट।
हाँ ये नटवरलाल कर रहा हम्म हम्म
यहाँ सोलह परसेंट का मतलब समझते हैं आप निफ्टी कितना दीप?
ना
दो ढाई तीन, मतलब साढ़े तीन चार हजार, तब जाके सोलह परसेंट होता।
साढ़े तीन चार हजार, हाँ हम्म
साढ़े तीन चार हजार के हम तो आधे भी नहीं बढ़े, है ना।
करेक्ट सर, हम्म
सो I think मैं इसलिए बार बार कहता हूँ, रोज कहता हूँ, तब लग सकता है कि अरे ये तो बड़ी वही रिपीटेटिव बोरिंग बातें हैं। जितना धीमे चलेंगे उतना बैलेंस बना रहेगा, डगमगाएंगे गिरेंगे नहीं, दांत और मुंह नहीं टूटेगा।
हम्म
आप देख लो, यही अगर ओवरबॉट मार्केट होता और ऐसे हालत तो अमेरिका को देख के जहाँ खुलते वहाँ से और गिरते, है ना।
हम्म एग्जैक्टली
और मन में क्या आता है, और यार मेरी पोजीशन कैसे कम करूँ, क्या करूँ क्या। अभी अभी क्या है, हल्के है, हाँ हल्के हैं, चलो आया ना, thank God मिल रहा है, वापस नीचे लेना है।
हम्म
तो वो थॉट प्रोसेस बदल जाती है क्योंकि आप हल्के हैं बाजार में। ये हल्का मार्केट ही बहुत ज़्यादा गिरने नहीं दे रहा। तो आपका जो सवाल है हम गिरे नहीं, तो हमारी आउट परफॉर्मेंस की वजह भी है कि हमने परसेंटेज के हिसाब से कोई अनाप शनाप तेजी नहीं की है। हर रोज़ किसी दिन मिड कैप स्मॉल कैप घटते हैं, किसी दिन लार्ज कैप ठंडे रहते हैं, तो करेक्शन भी आपका इंट्राडे इंट्रा सेक्टर रोज आ रहा है और यही वजह कि आप ज़्यादा गिरे नहीं।
रोज आ रहा है।
अब एक सबसे बड़ी बात आज के लिए क्या है, बाजार ने शुरुआती घंटे का जो लो है वो नहीं तोड़ा।
हम्म
आज जो सुबह सुबह हमने जैसे निफ्टी पे बनाया पच्चीस हज़ार तिरासी का लो, वो लो टूटा ही नहीं।
करेक्ट
बैंक निफ्टी पर इक्यावन दो सौ पचास के आसपास का लो बनाया, वो आपका लो टूटा नहीं। बता दूं आपको दीप, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है।
जी सर,
कल का लो भी इक्यावन दो सौ चालीस है बैंक निफ्टी का, आज भी आप वहीं पर घूम गए, वहीं से घूम गए।
हम्म वहीं पर है, करेक्ट सर,
परसों का लो इक्यावन तीन सौ का है, दो सौ पचानवे, और उसके एक दिन पहले इक्यावन दो सौ पचास, तो कहीं कहीं इक्यावन दो सौ पचास के आसपास निफ्टी इंट्राडे के लिहाज से बहुत स्ट्रॉन्ग, बैंक निफ्टी इंट्राडे के हिसाब से बहुत सपोर्ट अच्छा ले रहा है। अब आप जब लो नहीं तोड़ रहे हैं, इसका मतलब क्लियर कट है कि ग्लोबल मार्केट्स के मुकाबले में आपकी कमजोरी बहुत कम है, नहीं के बराबर है। एक्चुअली देखा जाए तो दो दो परसेंट तीन तीन परसेंट आपके बाहर के मार्केट टूटे हैं और आप आधा परसेंट भी ना टूटे हैं, तो इससे बढ़िया क्या बात हो सकती है। धीमे धीमे रिकवरी भी आ रही है और अब जो रेंज दिख रही है निफ्टी की, नीचे में पच्चीस हज़ार और ऊपर में पच्चीस हज़ार तीन सौ, ये रेंज को ट्रेड करने की कोशिश निफ्टी की है। सो ऊपर में पच्चीस तीन सौ के आसपास जाएंगे, पच्चीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार पच्चीस नहीं, पच्चीस हज़ार की रेंज नीचे है और ऊपर में पच्चीस तीन सौ, इस रेंज को ट्रेड करने की उम्मीद आप करके चल सकते हैं। बैंक निफ्टी में नीचे में इक्यावन एक सौ पचास, ऊपर में इक्यावन सात सौ पचास, ये रेंज रहने की उम्मीद आप लेकर चल सकते हैं। ठीक है, अब क्या जरूरी है आखिरी डेढ़ घंटे के लिए, वो इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, पहली चीज़ तो ये जरूरी है कि ये आज का लो ना तोड़े, यानी कि निफ्टी पच्चीस हज़ार तिरासी के नीचे नहीं जाना चाहिए। ठीक है, अगर जाता है तो फिर आज की रिकवरी जो थी ना, वो रिकवरी हो गई एकदम ख़राब, और उसके बाद इसका मतलब है कि बाज़ार को अगले एक दो सेशन में और गिरना है।
गॉट it,
अगर आज का लो अब हम तोड़ते हैं तो, तो इसका मतलब लो आज का नहीं है, लो कॉन्फिडेंस का है, लो सेलिंग बढ़ने का, तो इसलिए आज का लो नहीं तोड़ना है।
समझ, हाँ, इसको उस अलग तरीके से रीड।
तो इक्यावन दो सौ पचास और पच्चीस हज़ार तिरासी ये नहीं टूटना चाहिए। दूसरा, अब रिकवरी आ रही है तो रिकवरी में क्या होगा, पच्चीस दो सौ के आसपास अभी तक हम पहुंचे, यहां से लेके पच्चीस दो सौ पचहत्तर की रेंज में थोड़ी पोजीशन हल्की करनी है। अगर इंडेक्स इंडेक्स में है या हेवी वेट्स में, वहां आप हल्की करिए। मिड कैप स्मॉल कैप में तो आप अपना स्टॉक स्पेसिफिक देखिए, बट अदरवाइज उस रेंज में पोजीशन हल्की करिए, डरिए मत, थोड़ा बेच देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और बढ़ गया तो मुझे पता है कहाँ आपको लेना है। पचहत्तर पॉइंट ऊपर ही वापस दिलवा देंगे, पच्चीस तीन सौ पचास क्रॉस करते फिर से तेजी का ट्रेंड पकड़ लेगा, तो डर क्या है। ऊपर के सौ पॉइंट चले जाए तो क्या फर्क पड़ता है, नीचे के हज़ार पॉइंट तो बचने चाहिए, अगर गलती से आ जाए तो।
करेक्ट सर,
आ नहीं रहे, लेकिन आ जाए भाई आपको रिस्क रिवॉर्ड तो देखना पड़ेगा ना।
आ नहीं रहा, करेक्ट सर,
ठीक है, बैंक निफ्टी में कल का हाई जो है और क्लोजिंग है इक्यावन छः सौ पचहत्तर, इक्यावन सात सौ पचास इस रेंज में आएगा, तो वहाँ खरीदारी कर लेनी, वहाँ थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए, फिर वापस नीचे आने का इंतजार करना चाहिए। अब खरीदना क्या है, जिन शेयरों को फायदा मिल रहा है कच्चे तेल की गिरावट का, वो आपको खरीदना। और ये बात हम आज से नहीं, लगातार काफ़ी लंबे समय से कह रहे हैं कि कच्चा तेल घटेगा घटेगा और उनको फ़ायदा मिलेगा। अब मैं काफ़ी लंबे समय से ये बात कर रहा हूँ कि आप डिफेंस छोड़ दीजिए, रेलवे छोड़ दीजिए, जिस पर हम सबसे पहले बुलिश हुए थे, लेकिन उसी तरह से ऑयल एंड गैस और एनर्जी पे सबसे पहले हम बुलिश हुए थे, यहाँ खरीदिए।
yes,
अब देखिए सबसे मज़ा तो क्या है, मज़ा उस बात का कि जब खराब मार्केट में आपका शेयर चले, है ना।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली,
एक ज़माना खराब मार्केट में आईटीसी चलता था, एक ज़माना खराब मार्केट में फार्मा चलता था, एक ज़माना एफएमसीजी, एफएमसीजी फार्मा पे हम बहुत बुलिश हुए, राइट।
yes,
चौबीस हज़ार के लेवल से, चौबीस हज़ार के लेवल से हम ऑयल एंड गैस एनर्जी पे बड़े बुलिश हुए।
बिल्कुल,
आप देखिए खराब मार्केट में यही चल रहा है, आज तीनों वही सेक्टर चल रहे हैं, oil and gas, pharma, FMCG. So मेरे ख्याल से <coughs> वो है, फिलहाल मेटल और आईटी शेयरों से दूर रहे, खरीदना नहीं है, बेचने का मन करे आपकी तो आपकी मर्जी ट्रेडिंग के लिहाज से।
इंट्राडे और ओवरनाइट पोजीशन दोनों ही ट्रेडर्स को कम रखनी है, ट्रेडर्स को एक्टिविटी कम कर लेनी है थोड़ा एक दो दिन के लिए।
ओके।
Let let global market settle, कोई हड़बड़ी जल्दबाजी, इंट्राडे भी कम करिए, ओवरनाइट भी कम करिए। इन्वेस्टर को कुछ करने।